Youth Achievers के एक और शुमारे में आप सबका खैर मकदम है। आज के शुमारे में हमारे साथ मौजूद है CHEF Rouf। ये एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर होने के साथ साथ कश्मीर के वाहिद ऐसे CHEF हैं जिन्होंने अपना एक इंस्टीट्यूशन खोला है यंगस्टर्स के लिए, ताकि ये उनको ट्रेनिंग फराहम करे और वो भी अपना ब्रेड बटर अर्न करे। इनकी इंस्पायरिंग स्टोरी जानने के लिए आपकी मुलाकात कराते हैं CHEF Rouf से। Rouf साहब, आपका खैर मकदम।
बहुत बहुत शुक्रिया।
आज हम शुरुआत आपके शुरुआती दौर से करना चाहते हैं कि कैसे आप एक CHEF बन गए and what inspired you to become a chef और when did you choose this field and why did you choose this field?
ये बात 2016 की है कि जब ऐसे ही मैं ऑनलाइन चेक कर रहा था यूट्यूब्स वगैरह पे कि, कि ऐसा इस फील्ड में क्या है ऐसा कि यहाँ पे कश्मीर में मेजॉरिटी जो मेल है वो इस फील्ड के पीछे नहीं आ रहे हैं। तो 2016 की बात है, मैंने एक क्रश कोर्स किया था institute of hotel management Rajbagh से, इसी बेकरी के रिलेटेड। तो वहाँ पे एक चिंगारी मेरे अंदर जाग गई कि भाई अब इसी फील्ड में मुझे कुछ करना है।
So it was your hobby to make things और it was your
hobby भी नहीं थी, बस अचानक ऐसे मैं ऑनलाइन चेक किया था तो हाँ मैं इस फील्ड में चला गया।
स्ट्राइक किया?
तो वहाँ पे अंदर से मुझे इतना इंटरेस्ट बढ़ा उस एक महीने के अंदर, तो फिर वहाँ पे मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसी में कुछ एडवांस करूँ, इसी फील्ड में एडवांस करूँ। एक तो डिफरेंट भी है और इसका जो स्कोप है कश्मीर में बहुत अच्छा है। जैसा कि आप सबको पता है कि बेकरी, कश्मीर की जो बेकरी है बहुत फेमस है। तो मैं सोचा कि इसी में एडवांस करूँ। फिर तब मेरा ट्वेल्थ क्लियर नहीं था, मैं तब टेंथ के बाद की ये बात है। फिर जैसे ही और आईएचएम की जो वहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है कि ट्वेल्थ जब भी क्लियर होगा किसी भी स्ट्रीम में तो आप डिप्लोमा वगैरह उसमें कुछ कर सकते हो। सेम मैंने भी किया, ट्वेल्थ क्लियर करने के बाद ही साथ में मैंने एडमिशन लिया वहाँ पे IHM institute of hotel management Rajbagh से। डिप्लोमा कोर्स किया मैंने वन एंड हाफ ईयर। एक साल मैंने प्रॉपर अच्छे से कॉलेज में जो भी अपनी वो पढ़ाई वगैरह होती है वो वहाँ पे कंप्लीट किए। उसके बाद मैंने छः महीने मैं बाहर गया बेंगलोर, वहाँ पे फाइव स्टार होटल है शेरेटन ग्रैंड, वहाँ पे मैंने ट्रेनिंग की और होटल के एंड से ही मुझे ऑफ़र आ गया वहाँ पे उन्हीं छः महीनों में ही कि आप जॉब कर लो यहाँ पे हमारे यहाँ पे। तो मैंने वहाँ पे स्टार्ट किया, छः महीने कंप्लीट।
बेकिंग आपने लेकिन यहीं से सीखी थी कि बेकिंग भी आपने वहीं से सीखी?
बेकरी नहीं नहीं, स्टार्ट तो आईएचएम में मैंने ही किया था बेसिक्स वगैरह, बट फिर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग जो थी वहाँ पे इंसान ज़्यादा परफेक्ट होता है।
जी।
हाँ, <clears throat> जैसे वहाँ पे मैंने कंप्लीट किया, छः महीने जॉब किया, फिर एक साल भी मैंने वहाँ दिया। उसके बाद कुछ हेल्थ पर्पज़ की वजह से मुझे घर आना पड़ा वापस श्रीनगर।
फिर उसके बाद मैंने फिर से कोशिश कर की थी कि मैं वापस चला जाऊँ वहाँ, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ टाइम के लिए मैं नहीं गया। फिर ऐसे ही दो तीन साल हुए, मैं घर पे पूरा बैठा था, मेरे पास कोई जॉब नहीं था हाथ में, बट टेक्निकल हैंड था मैं, मुझे आता था थोड़ा थोड़ा, बट ज़्यादा स्किल था, बट ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं थी।
स्किल था आपके पास? हम्म। नहीं था।
फिर ऐसे ही जब मैं ज़्यादा टाइम पे घर पे ही बैठा, एक ऑफ़र आ गया मुझे दिल्ली से, एक वहाँ पे लोकल बेकर था वो, वहाँ पे मैंने जॉब किया। जॉब भी क्या था, मैंने एक्सपीरियंस गेन गेन करने के लिए डिप्लोमा करके मैं बहुत
सो आप फाइव स्टार होटल से आप लोकल बेकरी के तरफ शिफ्ट हो गए।
से हाँ लोकल बेकरी में मैंने, ताकि मैं मेरा जो एक्सपीरियंस है वो गेन हो गया। वहाँ पे मैंने सीखा और वहाँ की लिविंग बहुत डिफरेंट थी मेरे लिए। वो डिफरेंट इसलिए थी कि जैसे मैं वहाँ पहुँचा, बिल्कुल वो लोकल बेकरी थी, मेरा जो रहना पीना वगैरह वो टोटल डिफरेंट था। मैंने टोटल तीन पहले तीन महीने, क्योंकि अर्निंग बिल्कुल नहीं थी, एक्सपीरियंस नहीं थी, तीन महीने मैंने कैरुगेटेड बॉक्सेस होते हैं जिसमें रेफ्रिजरेटर वगैरह जो आते हैं, हाँ वो मैंने नीचे बिछाया था तीन महीने, और उसके ऊपर मैं As a bedding उसके ऊपर मैंने तीन महीने टोटल मैं उसी पे सोया हूँ।
बिल्कुल। एज अ bedding.
और जो पिलो के बदले में मेरा अपना जैकेट था, विंटर की बात है, मैं उसी जैकेट को मैंने नीचे रखा और तीन महीने कंटिन्यू किया उसी जगह। तो धीरे धीरे अपना एक्सपीरियंस भी गेन हुई, तो मैं भी आगे बढ़ा, मेरी सैलरी गेन हो गई।
सो आपका जो स्ट्रगलिंग पीरियड था वहीं से शुरू हो गया।
वही एग्जैक्टली वहीं से स्टार्ट हो गया। तो धीरे धीरे वहाँ पे भी मैंने थोड़ा इम्प्रूवमेंट लाई अपने आप में, हाथ भी सेट हो गया काम के रिलेटेड, और वहाँ से भी प्रमोशन स्टार्ट होने लगी और मेरी जो लिविंग है वो बेहतर दिन ब दिन बेहतर होने लगी।
जी।
फिर लास्ट में एक्सपीरियंस भी गेन हो गया, एक साल की बात है, फिर मैं वापस कश्मीर आ गया। और इससे पहले ही मैंने एक ब्रांड स्टार्ट किया था ऑनलाइन ही, बट सेटअप उसका नहीं था, जस्ट पेज मैंने खोला था बेकर्स टी टॉक के नाम से।
ये कितने साल पुराने की बात है?
ये 2016 की बात है, 2016 टू 2018 इसी अराउंड ये मैंने पेज खोला था।
ओके।
बट 2018 में मैंने डिप्लोमा किया था, उसके बाद की ये बात मैं आपको बता रहा हूँ।
ओके।
फिर जैसे मैंने पेज वगैरह चल रहा था माशाल्लाह, अच्छे ऑर्डर्स उस पर आ रहे थे, बट मैं खुद नहीं बना रहा था, मैं किसी एक्सटर्नल जो मेरे फ्रेंड वगैरह सर्कल बना था वहाँ से मैं वो रन कर रहा था। फिर जैसे कश्मीर आ गया, यहाँ पे मैंने एक छोटा कमरा है मेरा घर पे, वहाँ पे मैंने स्टार्ट किया खाली बेकिंग केक्स वगैरह।
ओके।
तो धीरे धीरे आगे मैं बढ़ा, अपनी जो क्वालिटी है वो मेंटेन की, एक्सपीरियंस भी थी, एक्सपीरियंस ऑलरेडी थी, गेन किया मैंने। फिर छो वहाँ से निकल के एक साल के बाद वहाँ पे बहुत अच्छा रहा मेरे घर पे, नाम भी बहुत अच्छा बना। उसके बाद फिर मैंने दूसरी जगह लिया, घर के बाहर एक शॉप थी वो, उसको मैंने एज अ किचन यूज़ किया, As a delivery outlet.
okay.
तो एक दो साल मैंने वहाँ पे भी दिया। उसके बाद अभी रिसेंटली दो साल पहले मैंने एक वन स्टोरी पूरा एक मकान लिया अब रेंट पे, और मेरा जो वर्कशॉप है मैं वहाँ से अब सारा कुछ रन अभी कर रहा हूँ।
बिल्कुल।
तो फिर रिसेंटली 2023 की बात है, जून की बात है, तो ऐसे ही मुझे ख़्याल आ गया कि क्यों ना कुछ और भी कुछ डिफरेंट हो। मेरे माइंड में आ गया कि यहाँ पे हर एक जगह बेकरीज ओपन होती है, हर एक हाँ, डोर टू डोर, बट सिखाने वाला कोई नहीं है।
बिल्कुल door to door.
अंदर से बचपन से ही था कि मैं कुछ ऐसा करूँ जिससे मेरे अवाम को, मेरे मेरा जो यूथ है इनको फ़ायदा मिले मुझसे, ऐसा कुछ मैं करना चाहता हूँ।
यूथ को।
अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपीरियंस इतने सालों की थी, तो छोटा सा एक सेटअप फिर से मैंने स्टार्ट किया जिसका नाम है incrediblebakeart academy। इसमें मैं क्या करता हूँ कि जितने भी हमारे यूथ है जो श्रीनगर या श्रीनगर के बाहर जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स है वहाँ से लोग आते हैं।
Is it male और फीमेल बोथ?
नहीं नहीं, आप बहुत कोई भी ऐसा कुछ नहीं, कोई एज बार नहीं है, बस हाँ ये है कि 18 प्लस होना चाहिए और ऊपर फिर कोई एज बार नहीं है।
Okay. So that understanding better हो।
हाँ, अंडरस्टैंडिंग बेटर हो, जो भी हम रेसिपीज़ वगैरह शेयर करेंगे वो इंसान लिख सके, दैट्स इट।
जी। जी।
बाकी कोई भी रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई भी फॉर्मेलिटीज़ ऐसी नहीं है कि नहीं कर पाएंगे एडमिशन, सबके लिए ओपन है। बस जिसको इंटरेस्ट होगा वो इस फील्ड में आएगा। सिंपल हमने क्या रखा है, ऑनलाइन ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन वो करनी है, फॉर्म फिलअप करना है, फोटोग्राफी, दैट्स इट। तो वो एंटर हो सकता है और हम 7 दिन की ट्रेनिंग देते हैं। और इसी 7 दिन में हम क्या करते हैं, ऐसा सेटअप बना के देते हैं ताकि अगर कोई बेसिक से स्टार्ट करे घर पे वो आराम से कर सके। और हमारी हेल्प इतनी रहती है कि हमारे साथ और भी ऐसे लोग जुड़े हैं अभी जो उनको हमेशा हेल्प करते हैं, कुछ भी चाहिए लाइक सप्लाईज वगैरह उनमें वो हेल्प करते
तो कितने यूथ अभी कर रहे हैं स्टार्टअप, उन्होंने अपने स्मॉल बिजनेस स्टार्ट किया हुआ है?
हैं। ऑलमोस्ट अभी 400 प्लस है मैंने जो ट्रेनिंग दी है, और उनमें से 100 तो टचिंग किए होंगे।
ओके।
डिस्ट्रिक्ट अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से भी बिलोंग करते हैं, श्रीनगर में, बट इनमें ज़्यादा लड़कियां हैं, ज़्यादा इस काम में लड़कियां आ रही है।
ठीक।
मेल्स आप मान के चलिए बहुत कम, बहुत कम।
आपको क्या लगता है क्या वजूहात रह सकती है कि मेल्स, इज इट अपना इंटरेस्ट नहीं आया या सोसाइटी का दबाव है कि पता नहीं लोग क्या बोलेंगे, अब इसने बेकिंग स्टार्ट की?
जी देखिए, जब मैंने स्टार्ट किया था पहले मुझे भी सोसाइटी का बहुत कुछ सु- सुनना पड़ा, क्योंकि मैं ऐसा बंदा वाहिद हूँ अपनी फैमिली में जो इस फील्ड में आ गया, बेकरी फील्ड में आ गया।
सुनना। हम्म।
हमारे अगर अपना घर का जो बैकग्राउंड वो चेक करेंगे, हम सारे एम्प्लॉयज़ हैं घर में, गवर्नमेंट एम्प्लॉय, आधे एम्प्लॉयज़ है, आधों का अपना बिजनेस है, बट इस फील्ड से कोई नहीं है।
ओके।
तो सुनना बहुत पड़ा। देखिए एक चीज़ है कि हर कोई काम जो है वो छोटा नहीं होता है। मुझे ये सुनने को मिला, हाँ एग्जैक्टली, मुझे स्टार्टिंग में ये सुनना पड़ा कि अनफॉर्चुनेटली कांदर कम बगैर आने से अथ कहें, समझ आ गया आपको, चाइना एम बगैर, हाँ मैं कुछ भी बना रहा था, केक्स मैं अपने फैमिली को खिला रहा था, ये बिगनिंग की बात है।
शर्त ये कि हार्ड वर्क की जाए। बिल्कुल। ये तो कश्मीर का बिल्कुल कोई ना कोई नेगेटिव पॉइंट है ये। ओके।
तो मुझे लगता है कि जो हमारा यूथ है, यूथ जनरेशन जो हमारी है, मे बी ये सोचते होंगे कि क्या हम आएंगे यहाँ पे।
जिस वक्त आपने ये बेकिंग चूज किया एज अ करियर ऑप्शन, तब आपकी फैमिली का क्या रिस्पॉन्स था, लोगों का और आपके इर्द गिर्द सोसाइटी था, उनका क्या रिस्पॉन्स था आपको आपको लेके, मतलब क्या कुछ सुनना पड़ा आपको लोगों से?
हम्म, जी, जो मेरी फैमिली का जो सपोर्ट है वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। मेरी माँ, मेरा बाप, उन्होंने इतना सपोर्ट मुझे किया, जब भी मुझे घर पे ऑर्डर आता था कभी कभार, मेरी माँ इनफैक्ट वो खुद साफ़ सफाई वहाँ पे करती थी, पूरा एक मेंटेन हाइजीन मेंटेन करती थी, जो भी बर्तन यूज़ होते थे वो खुद वो करती थी। और इनफैक्ट जो मेरा फादर है तो अल्हम्दुलिल्लाह हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली जी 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 बैकबोन, वो उनका जब सपोर्ट नहीं होता मैं अभी इस मुकाम पे नहीं पहुंच जाता, मेरे बाप का सपोर्ट नहीं होता मैं अभी इस मुकाम पे नहीं पहुंच जाता।
So she was your backbone कि नहीं you have to do it.
इनफैक्ट उन्होंने इतनी हेल्प की है मुझे, जब भी कभी मैं बिज़ी रहता था बनाने में, मेरा बाप खुद जाता था ऑर्डर डिलीवर करने के लिए और सप्लाईज लाने के लिए। ऐसा भी काम जो था मतलब जो वो नहीं कर पाए, बट मेरे लिए, मेरी खुशी के लिए वो करते थे, क्योंकि मुझे शौक था, मैं कुछ करना चाहता था और उन्होंने बैक एंड पे मुझे बहुत हेल्प की, बहुत ज़्यादा। फैमिली, मेरी सिस्टर हेल्प करती थी कभी कभार, क्योंकि जब मैं ये मैं इनिशियल स्टेज की बात मैं करूँ, जब मेरा स्टार्टअप था, घर की बात मैं करूँ, तो बहन ने भी बहुत तब हेल्प की है।
जी।
मेरा कज़न है, वो मेरे साथ हमेशा बैकबोन की तरह रहा है। और सोसाइटी की बात यह है कि ऐसे भी लोग मिले मुझे सोसाइटी जिन्होंने अप्रिशिएट किया, और ऐसे भी लोग मिले जैसे उन्होंने यही बोला कि हाँ, क्रिटिसाइज़ किया कि क्यों आप इस फील्ड में आए, और कुछ नहीं था, जॉब करना था, क्या करोगे।
क्रिटिसाइज़ किया, हम्म। आपके दोस्त वगैरह का उनका क्या रोल था?
नहीं, दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत अच्छे पड़े हैं अभी तक, ऐसा कोई दोस्त नहीं पड़ा है कि जो या मिला है अभी तक कि जिसने क्रिटिसाइज़ किया, हाँ डिमोटिवेट किया।
डिमोटिवेट किया हो।
हर एक ने सपोर्ट, कभी मुझे कुछ भी ज़रूरत होता था जो फ्रेंड के एंड से मुझे चाहिए था तो उनके एंड से बहुत सपोर्ट मिला है।
Rouf साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि जो जैसे कि हर कोई शेफ होता है, कोई कुक होता है, समथिंग कोई कुछ भी, सबका एक यूनिक अपना कुछ एक सीक्रेट होता है जो वो नहीं बोलते ताकि उनका लेवल मार्केट में वो बरकरार रहे।
जी जी जी
लेकिन आप एक ऐसे शेफ है जो टेक्निक्स के साथ साथ जो अपने जो यंगस्टर्स को आप ट्रेनिंग देते हैं उनको ये भी दिखाते हैं कि कैसे आप अपने बिजनेस को अपवर्ड करेंगे।
जी।
तो आपको कभी ऐसे वो कंपटीशन नहीं लगा कि वो मेरे से आगे जाएंगे या मैं क्यों उनको अपना ये बोल रहा हूँ?
नहीं, आपकी बात सही है, बट मेरा ऐसा कोई थॉट नहीं है। फ़ख्र होता है कि अगर मैं किसी को सिखा रहा हूँ वो आगे बढ़ रहा है, मेरे लिए सबसे बड़ी बात वो है। जैसा कि आपने बोला कि सीक्रेट रेसिपी, मैं यहीं से अपने स्टूडेंट्स को जो मेरी अपनी रेसिपीज़ होती है मैं उनको वो शेयर करता हूँ, जो पर्सनली जो मेरी बेकरी की रेसिपीज़ है वो शेयर कर देता हूँ। कश्मीर में कहावत है कि यीत्याह चैन त्यूताह गाश, जितने ज़्यादा कैंडल्स होंगे उतनी रोशनी होगी।
उतनी रोशनी होगी।
तो मैं यही एक वर्ड है, ये मैं लेके चला हूँ और आगे बढ़ रहा हूँ अभी।
बिल्कुल।
और हाँ, यही रीज़न है।
So that is the reason. तो this is the motto of your life. आप मुझे बताइए कि आपने माशाल्लाह से आपने बेकिंग बिजनेस स्टार्ट करा है, बहुत अच्छा। उसके बाद अब अकेडमी भी चला रहे हैं, व्हाट नेक्स्ट?
जी। इसके बाद इंशाल्लाह मेरा ये प्लान है कि अभी जो मैं फेस कर रहा हूँ कि बहुत दूर से लोग आ रहे हैं मेरे पास यहाँ सीख सीखने के लिए, मेरा ये प्लान है इसके बाद कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में इंशाअल्लाह मेरी एकेडमी होगी। उनको यहाँ आने की ज़रूरत नहीं, मैं ही वहाँ जाता हूँ उनको सिखाने के लिए।
ठीक।
तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक एक एकेडमी मैं अपने नाम की खोलना चाहता हूँ। लोगों को ये सिखाना चाहता हूँ कि इस फील्ड में भी फ्यूचर है, अपना रोज़गार जो अर्निंग कर सकते हो आप।
जो आपने स्ट्रगल किया है वो उनको स्ट्रगल ना करना पड़े।
हाँ। ना करना पड़े एग्जैक्टली। हमारी सोसाइटी है ना, इसका भी पीछे से बहुत एक सपोर्ट होना चाहिए एक बंदे को। अगर सोसाइटी इंसान ऐसा भी सोचता है कि कि अगर मैं ये काम करूँ लोग क्या बोलेंगे, तो सबसे रिक्वेस्ट ये है कि लोगों का आप मत सोचो, आप आगे बढ़ो। अंदर से आपको सोचना है कि भाई मुझे कुछ करना है तो करना ही है। जब फिर आप सक्सेसफुल हो जाएंगे तो वही लोग आ आके आपको कल आपसे एडवाइस लेंगे कि आपने ये हाँ, कि आपने इस मुकाम पे आप कैसे पहुँचे।
बिल्कुल। बधाई नहीं है, बिल्कुल। Rouf साहब, आप आपसे जानना चाहेंगे, चूंकि आपने काफ़ी हर्डल्स पार किए, काफ़ी स्ट्रगल पार किया है, एक मेमोरेबल या कोई ऐसा मोमेंट या वर्स्ट मोमेंट आपके इस लाइफ करियर को लेके शेयर करना चाहेंगे?
हाँ जी। कि मेमोरेबल मोमेंट भी है मेरे लिए और उससे मैंने बहुत कुछ सीखा भी है। जब मेरा इनिशियल स्टेज है, जब मैं ट्रेनिंग पीरियड पे था, तो वहाँ पे मैंने बहुत मेहनत की। जैसे ही अ, मैं वहाँ पे काम कर रहा था हो, होटल में, धीरे धीरे दिन ब दिन उन्होंने मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ सौंपी। तो एक दिन ऐसा हुआ कि वहाँ का जो मेरा सीनियर CHEF था, जिसके अंडर मैं काम कर रहा था, तो उन्होंने मुझे कप केक्स बेक करने के लिए बोला था।
जी।
तो वर्कलोड ज़्यादा था वहाँ पे, मैं जैसे ओवन के अंदर कप केक बेक करता था, मुझे भूल जाता था। और यही करते करते मैंने दस बार वहाँ पे वो स्टार्ट बनाना भी स्टार्ट किया, दस बार जलाया भी, हाँ।
मतलब जल गया पूरा। ठीक।
फिर लेकिन जो मेरे सीनियर CHEF थे वहाँ पे, उन्होंने हार नहीं मानी। उन्होंने बोला कि आप जितने बार भी आप जलाओगे उतने बार जलाओ, लेकिन आपको परफेक्ट बनना है। तो वो मेरे लिए एक थोड़ी सी छोटी सी एक हाँ, और उससे मैंने सीखा भी।
तो इंस्पायरिंग थी हार्ड वर्किंग।
और अभी राइट now अगर मैं कभी बेक करता भी हूँ कोई भी चीज़, उस मेमोरी से मुझे अभी क्या बहुत फ़ायदा मिल रहा है। उससे जब भी मैं ओवन के अंदर कोई भी आइटम डालता हूँ, मुझे फटाफट याद पड़ता है कि नहीं भाई ये निकालना भी है, ये इसके बेक भी हुआ है। तो ये चीज़ है।
Rouf साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि आप केक बेकिंग करते हैं और केक के बारे में जब एक इंसान सोचता है तो वो मिठास आ जाती है कि that pastry या समथिंग।
जी। हम्म।
तो ये बोलना गलत नहीं होगा कि हम आपसे आज इंटरव्यू ले रहे हैं और एक आपके हाथ का कोई जायका, आपका कोई चीज़ जो आप बनाते हैं और वो हम ना चखें।
जी। नहीं ज़रूर, मैं लाइव आपको बनाना दिखाता हूँ कि हम कैसे बनाते हैं। तो आप भी चखिएगा, मैं भी चखता हूँ, हमारे कैमरा टीम ये भी चखेंगे जो हम बनाते। तो आप क्या खाना पसंद करेंगे? हमारे पास अभी चॉकलेट केक है, यहाँ पे हमारा दूसरा केक है, यहाँ पे चॉकलेट ये भी है, रेड वेलवेट पेस्ट्री है या टी केक है।
वेल, ये सब बहुत हो जाएगा। I just want to have a small cup cake.
Cup cake कोई तो कप केक में क्या फ्लेवर आप पसंद करना चाहते हैं, बटर स्कॉच या peach?
If you can make it. Um, any flavor, like peach is also good. And
peach, चलिए हम पीच ही बनाते हैं फिर।
ये रेडी हो गया, आप ट्राई कीजिए।
Thank you. Best.
Thank you.
एक मैसेज आप देना चाहेंगे यूथ को या पेरेंट्स को?
मैसेज यही रहेगी कि अगर आपका बच्चा कुछ करना चाहता है किसी भी फील्ड में, उनको रोको मत, उनको सपोर्ट करो। नेगेटिविटी जो बाहर की है वो अपने बच्चों के अंदर मत डालने दो, जो उनको करना होगा उनको पूरा सपोर्ट कीजिए। और अगर कोई इस फील्ड में आना चाहेगा तो जो अभी आप देख रहे हो कि इतने ज़रिए नहीं थे पहले, अगर आप दो साल या एक साल पहले की बात है, यहाँ पे कोई एकेडमी नहीं थी सिवाय होटल मैनेजमेंट के, और प्राइवेट बेस पे कुछ भी नहीं था।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अब अगर हमने स्टार्ट किया है, मैं लोगों से अपील ये करता हूँ कि आप अपने बच्चों को और जिन जो किसी को भी इंटरेस्ट है इस फील्ड में वो आइए। हमने ऐसा यहाँ पे सेटअप रखा है ताकि वो एक तो सीखेंगे भी और साथ-साथ जो अपना रोज़गार वो भी अर्न कर सकेंगे। और हमने ज़्यादा इसमें कुछ फॉर्मेलिटीज़ नहीं रखी है, सिंपल अंडर बजट सब कुछ आता है, कोई भी चीज़ घर से लाने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे सब कुछ प्रोवाइड कर देते हैं, खाली उनको पे करना है फोर थाउजेंड रुपीज़ जो सात दिन के लिए, और इन्हीं सात दिनों में सारा कुछ कवर हो जाता है बेसिक बेकरी के लिए। बट वो डिपेंड उसके ऊपर है कि अगर इंटरेस्ट होगा तब कुछ भी पॉसिबिलिटी है, तो कुछ भी नामुमकिन कुछ भी चीज़ नहीं है।
जी।
अगर अंदर से उसने सोचा कि मुझे करना है तो सात, हाँ, सात दिन उसके लिए फिर बहुत है, वो एक दिन में ही फिर ऐसे सीख सकता है अगर अंदर से इंटरेस्ट हो।
ज़ील होनी चाहिए। वन लास्ट क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछना चाहूँगी, क्योंकि जो ये बेकिंग है ना, ये नाइन टू फाइव जॉब नहीं है, तो इसमें आप कभी मोटिवेटेड होते हैं, कभी डीमोटिवेटेड होते हैं, कभी जैसे कि आपने अभी एक्सपीरियंस शेयर किया कि मैंने कप केक जलाए, फिर फिर से रखे, फिर फिर से, तो कोई ऐसा मोमेंट जब आप डीमोटिवेट होते हैं तब आप क्या करते हैं?
जी। जी। जी।
या जो आपकी जो स्टूडेंट्स आपके जब वो डीमोटिवेट होते हैं, आप उनको कैसे मोटिवेट करते हैं?
देखिए, ये ऐसा फील्ड है जब तक आप इसमें परफेक्शन नहीं लाएंगे, आपको इतना हार्ड वर्क इसके अंदर करना है। अगर कोई चीज़ ख़राब हो जाता है, वहाँ पे ये नहीं सोचना कि ख़राब हो गया मुझे कुछ आता नहीं है, वहाँ पे ये सोचना अगर कोई चीज़ ख़राब हो गई मैं ठीक कैसे करूँ इसको, हाँ, अगेन एंड Again, तब तक इसको परफेक्ट करें जब तक वो परफेक्ट हो।
Do it again till it best.
जैसे कि हमारा लाइव सेशन चलता है कभी, वहाँ पे कोई चीज़, कोई पर्टिकुलर कोई स्टूडेंट गलती करता है तो मैं उनको समझाता हूँ कि अगर हो गया दिक्कत नहीं है, फिर से बनाओ, नहीं हो गया फिर से बनाओ।
Rouf साहब, जो ये आपको बेकर्स टी टॉक है, जो आपका आउटलेट है, आप उसमें सिर्फ केक्स बनाते हैं या कुछ और भी?
जी। नहीं, खाली केक्स नहीं, हमारा पिज़्ज़ा जाता है, बर्गर जाता है, सैंडविच जाता है, कप केक्स, हर एक बेकरी का कोई भी item like cookies, tea cakes, ये सारा ऑन ऑर्डर पे हम बनाते हैं। हर एक चीज़ जो भी आपको बेकरी में कोई भी आइटम होगा वो ऑन ऑर्डर हम बनाते हैं। ज़्यादा हमारा जो मोस्ट सेलिंग है पिज़्ज़ाज है, बर्गर हमारा है और साथ साथ केक्स। तीन प्लेटफॉर्म से भी हम काम करते हैं, लाइक स्विगी है, जोमेटो है और गेटॉस, ये तीन अभी ऑनलाइन फूड डिलीवरी ऐप है, तो यहाँ से भी हम काम अपना करते हैं।
जी। जी।
हमारी बेस होती है वो बिल्कुल फ्रेश होती है, उसी टाइम बनती है। जैसा आपको पता है कि डिलीवरी आउटलेट है हमारा, तो जो भी ऑर्डर आता है ऑन ऑर्डर पे ही सब कुछ होता है और फ्रेश ही हम बनाते हैं।
जी।
तो एक तो हमारा जो बेस है वो तो एक थिन होता है, फ्रेश होता है और एक्स्ट्रा चीज़ हम हर एक पिज़्ज़ा में डालते हैं, वो कोई भी पिज़्ज़ा हो।
डन। Okay, thank you so much.
Thank you.
मिलते हैं आपसे एक और शुमारे में एक और नई शख्सियत के साथ, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।